नमस्कार दोस्तों, eduशाला चैनल पे आप लोगों का बहुत स्वागत है। हम लोग हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे थे, जिसके अंदर हमने जो कविता वाला आपका इतिहास है या जिसको पद कहते हैं, ये वाला हिस्सा हमने पूरा कर दिया है। ठीक है, अब आज से जो है हम अपना गद्य वाला जो पोर्शन है इसको स्टार्ट करेंगे, यानी कि जो आपका गद्य साहित्य का इतिहास है। देखिए, पहले हम सिलेबस वाइज कुछ चीज़ें समझते हैं। जब हमने अपना पद वाला पोर्शन कंप्लीट किया था तो हमने मुख्यतः ध्यान दिया था पेपर 1 के टॉपिक कंप्लीट करने पे। ठीक है, क्योंकि हमने आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, भारतेंदु युग, द्वितीय युग, chhayawad है ना, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, ये सब हमने जो टॉपिक्स पढ़े थे ये हमने पेपर 1 को ध्यान में रखते हुए पढ़े थे। लेकिन जो आपका Paper 2 है ना, उसके अंदर भी तो पद वाल की बहुत सारी रचनाएं आपके सिलेबस में मेंशन की गई हैं। तो हमने वो जो 5 कवि थे, बिहारी, तुलसीदास, कबीर, ठीक है, उसके बाद जायसी, इनको हमने पढ़ लिया था अपने पद वाले पोर्शन के साथ ही, यानी कि हमने सिलेबस 2 का भी कुछ पोर्शन कंप्लीट किया था। लेकिन व्याख्या वाला जो पोर्शन था वो हमने छोड़ के रखा हुआ था कि हम उसको बाद में करेंगे। ठीक है, तो ये वाला इतना आपका पेपर 1 का पूरा हो गया है टॉपिक, और कुछ कवियाँ आप जो कवि थे आपके वो हमने पेपर 2 के लिहाज से भी पूरे किए थे। kamayani हमने पूरा पढ़ा है जयशंकर प्रसाद के साथ, और kamayani का व्याख्या वाला वीडियो भी हमने बना दिया है। तो ये तो हुआ जब हमने पद पढ़ा। अब जब गद्य की बात आती है तो देखिए गद्य के अंदर क्या है आपकी कहानी, उपन्यास, नाटक, आलोचना, निबंध, ये सब चीज़ें आती हैं। ठीक है, तो इसमें अब हम कैसे पढ़ेंगे, जैसे हम कहानी पढ़ेंगे तो कहानी का इतिहास तो हम पढ़ेंगे ही, जो कि पेपर 1 के तहत आता है। इसके साथ ही कहानी को लेके जो पेपर 2 में आपका सिलेबस है उसको भी साथ में कवर करते हुए चलेंगे। इसी तरह उपन्यास तो हम पढ़ेंगे ही, लेकिन उपन्यास के साहित्य जो कि पेपर 1 का पोर्शन हो गया, इसको पढ़ते हुए जो पेपर 2 में आपके 4 उपन्यास दिए हुए हैं कोशिश करेंगे उनको भी साथ में पढ़ते हुए चलें। इससे क्या होगा, हमारा जो लिंक बन रहा है पेपर 1 की वजह से वो हमारा पेपर 2 में भी काम आएगा और हमारा सिलेबस थोड़ा जल्दी कंप्लीट होगा। ठीक है, सॉरी, तो ये तो थी कैसे हम चीज़ों को कवर कर रहे हैं और आगे कैसे करेंगे। अब आ जाइए वापस टॉपिक पे। आज की जो वीडियो है इसके अंदर हमने कहानी का जो इतिहास है उसको पढ़ना है। ठीक है, पेपर 1 में आपका कहानी का इतिहास आएगा। पेपर 2 में आपको 2 किताबें दी हुई हैं, एक है प्रेमचंद की कहानियों का संकलन और दूसरा है एक दुनिया समानांतर। तो ये दोनों किताबें जो हैं आपके पेपर 2 में कहानी में मेंशन की गई हैं। एक दुनिया समानांतर की जो कहानी है इनकी Podcast series हमारे वीडियो चैनल पे पड़ी हुई है, आप उसको वहाँ से देख सकते हो। प्रेमचंद आसान है, उसको आप खुद पढ़ सकते हो। तो आज से हम शुरू करेंगे कहानी। ठीक है, तो पहले कुछ बेसिक चीज़ें समझते हैं, उसके बाद डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए, जो गद्य साहित्य है वो मोटे प्रकार से तीन प्रकार का होता है, जिसमें से पहला आता है आपका कथात्मक गद्य। जब कोई बात कथा के रूप में कही जाए, जब कथा कोई कही जाती है तो कथात्मक गद्य दो प्रकार का होता है, एक कहानी और एक उपन्यास। कहानी में आपके सिलेबस में है प्रेमचंद और एक दुनिया समानांतर। उपन्यास में आपके सिलेबस में है महाभोज, दिव्या, गोदान और मैला आंचल। फिर जो दूसरा है वो है आपका दृश्य प्रधान गद्य। ठीक है, दृश्य प्रधान गद्य के अंदर एक ही आता है नाटक। नाटक में आपके सिलेबस के अंदर तीन चीज़ें दी गई हैं, भारत दूरदर्शा, स्कंदगुप्त और आषाढ़ का एक दिन। फिर उसके बाद आती है विचार प्रधान गद्य। विचार प्रधान गद्य के अंदर दो विद्याएं हो जाएंगी, एक आपका निबंध और दूसरी आलोचना। ठीक है, निबंध में आपके सिलेबस में चिंतामणि और निबंध निलय दिया हुआ है। ठीक है, आलोचना को समीक्षा या फिर समालोचना भी कहते हैं। इसके अलावा फिर एक और कैटेगरी होती है जिसको अन्य विद्याएं कहते हैं। इसके अंदर आत्मकथा, जीवनी, संस्मरण, रेखा चित्र, डायरी लेखन, पत्र साहित्य, यात्रा वृत्तांत, रिपोर्टाज, ये सब आ जाता है। ठीक है, तो ये है जो आपका सिलेबस के अंदर कौन सी किताबें मेंशन की हुई हैं। आपको हिंदी साहित्य के इतिहास के गद्य साहित्य में क्या पढ़ना है, गद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है, ये बेसिक है। तो हमारी जो आज की वीडियो है वो कहानी की है, तो हम वही पढ़ेंगे। अब आ जाइए कहानी पे। ठीक है, तो कहानी में paper 1 में पूछा हुआ है कहानी का इतिहास, Paper 2 में दो पुस्तकें। क्लियर। अब देखिए क्या है कहानी, क्या है, एक विद्या है, है ना, एक तरीका है अपनी बात को कहने का। तो कहानी तो जो विद्या है वो तो हमेशा एक रहने वाली है, लेकिन कहानी कहने की जो शैली है, जो कला है, वो अलग अलग हो सकती है। तो जो विद्या है वो ऑब्जेक्टिव है, यानी कि कहानी है, और जो शैली है उसको कहने का तरीका है वो सब्जेक्टिव है, हर लेखक के अनुसार अलग अलग होता है। खैर इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आपके काम का नहीं है, जस्ट ठीक है समझ लेते हैं। उसके बाद देखिए जो कहानी, जो एक्चुअली मनुष्य जब कभी भी सभ्य होना शुरू हुआ था, या आप कह सकते हैं कि जो मनुष्य के विकास का एक पूरा दौर रहा है, तो इसमें क्या हुआ है, उसने अपने मनोरंजन के साधन हमेशा से ही ढूंढ के रखे थे, है ना। मनुष्य की ये प्रवृत्ति है, उसका नेचर है कि वो बिना मनोरंजन के सर्वाइव नहीं कर सकता है। तो जो नाटक थे, जो कहानी थी, लोक कथा थे, गीत थे, ये ऐसी विद्याएं हैं जो मनुष्य के साथ साथ ही चलती आ रही हैं, और इनका एक कोई ऐसे काल निर्धारित करना कि इस काल से शुरू हुई थी, ये मुश्किल है। क्योंकि आपने देखेंगे कि भीमबेटका की गुफाओं में भी आपको चित्रकला दिखाई देती है। उस चित्रकला में किस तरह के चित्र बने हुए हैं कि जैसे कोई संगीत समारोह हो रहा है, है ना, कोई त्यौहार मनाया जा रहा है। तो जो गीत हैं, लोक कथाएं हैं, कहानियाँ हैं, इसको हम प्राकृतिक विद्या कहते हैं।
क्यों? क्योंकि हर काल में, हर स्थान पे, हर समाज में पाई जाती है। लेकिन जैसे मूवीज़ है या उपन्यास नॉवेल है, इसका एक काल निर्धारण किया जा सकता है कि हाँ ये इस काल में शुरू हुई थी, इस काल से मूवीज़ जो है आनी शुरू हुई थी। तो ये कैसी विद्या है? ये एक ऐतिहासिक विद्या है। क्यों? कि क्यों ये किसी खास देश में किसी खास काल में प्रारंभ हुई है, ठीक है। तो जो चीज़ मनुष्य के विकास के साथ शुरू से चली आ रही थी उसको हम प्राकृतिक विद्या बोल देते हैं। जो एक विकास क्रम के दौर में किसी एक खास समय पे पैदा हुई है उसको हम ऐतिहासिक विद्या बोल देते हैं, ठीक है। तो कहानी हमारी कैसी विद्या है? प्राकृतिक है, ठीक है। चलिए, लेकिन अब देखिए क्या है, जब आप टेक्निकल टर्म में बात करेंगे तो जो कथा है और जो कहानी है इसमें अंतर होता है। तो भारतीय जो समाज है उसके अंदर कथा तो एक प्राकृतिक विद्या के रूप में शुरू से ही प्रचलन में थी, हम लोग कथा कहानियाँ कहते थे। लेकिन कहानी की जो शुरुआत है वो काफ़ी लेट 1809 1850 के बीच का एक समय काल है, वहाँ से माना जाता है। क्या डिफरेंस है? देखिए, जो कथा होती है ना, उसमें कथा कहने के बाद ये पूछा जाता है कि इस कथा से या इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिली, यानी कि इसके द्वारा किसी आदर्श की स्थापना की जाती है, है ना। ये यथार्थ की बात नहीं करती, इसमें आपको आदर्शवाद दिखाई देता है। जैसे एक राजा था, एक विलेन था, ठीक है, और वो जनता को बड़ा परेशान करता था। फिर राजा ने उस विलन को पकड़ लिया, फिर उसका हृदय परिवर्तन हो गया, वो भी एक अच्छा इंसान बन गया, सब लोग खुशी खुशी से रहने लगे, कुछ इस तरह की बातें। तो फिर होगा कि इससे आपको क्या शिक्षा मिलती है कि भाई अच्छा बन के रहना चाहिए, सब लोग खुश हो जाते हैं उससे, मतलब इस तरह की बातें। तो जिस चीज़ में आपको कोई सीख दी जाए, कोई शिक्षा दी जाए, बच्चों को जैसे सुनाई जाती है ना पंचतंत्र की कहानियाँ, हितोपदेश, जातक कथाएं, कथा सरित सागर, ये सारे एग्जाम्पल हैं आपके कथा के। कहानी में क्या होता है कि जो जैसा संसार है इसकी कहानी वैसे ही लिखी जाए, कोई शिक्षा ना दी जाए, कोई इसमें आदर्श की स्थापना ना की जाए। अगर दुनिया बुरी है तो उसको बुरा ही दिखाया जाए, अगर पात्र अच्छे और बुरे हर तरीके के मिलते हैं तो उनको वैसा ही दिखाया जाए, यानी कि यथार्थवादी। इसमें कोई एजुकेशन आपको नहीं मिलती है। अगर कोई भ्रष्ट है और उसका जो है अंतिम समय तक वो भ्रष्ट ही रहता है, तो क्या ज़रूरत है उसका हृदय परिवर्तन करके उसको अच्छा दिखाने की, तो उसको वैसा ही दिखाइए। तो ये एक मेन अंतर है जो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार यूपीएससी में ये टिप्पणी पूछी जा चुकी है कि कथा या कहानी में क्या अंतर है, है ना, पता होना चाहिए। तो अगर एक आदर्शवाद की स्थापना की जाए, अगर कोई शिक्षा दी जाए तो वो कथा हो जाती है, लेकिन अगर यथार्थ को प्रस्तुत किया जाए, जो जैसा है उसको वैसा ही कहा जाए, तो आपकी कहानी होती है।
तो ठीक है, ये हम समझ गए कि जो कथा थी वो भारतीय समाज में, किसी भी समाज में स्टार्टिंग से जो है प्रचलन में थी, लोक कथाएं ये सब हमारे यहाँ पहले से था। तो जो ये यथार्थवादी कहानियाँ हैं जिसको आधुनिक समय में स्टोरी माना जाता है, ये कब से स्टार्ट हुई? तो देखिए पश्चिम से स्टार्ट हुई। जो एडगर एलन पो थे, ठीक है, इन्होंने एक शॉर्ट स्टोरी मूवमेंट शुरू किया और इसी शॉर्ट स्टोरी मूवमेंट से जो है जब भारत में अंग्रेज आए, हमारे यहाँ नवजागरण चला, हम लोग एजुकेटेड हुए और हमने जो है पश्चिमी साहित्य को पढ़ना शुरू किया, उससे प्रभावित होना शुरू हुए। तो हमारे यहाँ के जो लेखक थे वो शॉर्ट स्टोरी मूवमेंट से प्रभावित हुए और हमारे यहाँ पे भी यथार्थवादी कहानियाँ लिखने की शुरुआत की जाने लगी। और यहीं से जो है आधुनिक समय में जो कहानी का अर्थ लिया जाता है, ये परंपरा प्रारंभ हुई। तो ये तो था कथा और कहानी का डिफरेंस। अब देखिए कैसे कहा जाए कि कोई विद्या कहानी है, है ना। तो कुछ तत्व होंगे ऐसे जिनको माना जाएगा कि भाई ये तत्व अगर हैं तो ये विद्या जो है कहानी है। तो सबसे पहली बात तो क्या है, उद्देश्य होना चाहिए। ठीक है, अगर आप कुछ लिख रहे हो उसका कुछ उद्देश्य होना चाहिए, कोई दर्शन हो, कोई आधार हो, आप ऐसे क्या बात कहना चाहते हैं, आप क्या साबित करना चाहते हैं, क्या दिखाना चाहते हैं इस रचना के माध्यम से। तो कोई एक उद्देश्य हो जिसको लेके आपने कहानी लिखी हुई हो। और अच्छी कहानी कौन सी मानी जाती है, जिसके ऊपर उद्देश्य थोपा हुआ ना लगे। जैसे यशपाल है, वो मार्क्स को जो है फॉलो करते हैं, तो उनकी बहुत सारी रचनाओं में जैसे दिव्या है, तो दिव्या जब आप पढ़ेंगे ना तो कई बार जो मारिश कैरेक्टर है उसमें देख के आपको लगता है कि ये पात्र अपने स्वाभाविक रूप में नहीं बोल रहा, लगता है कि लेखक ही यहाँ पे मारिश के रूप में आके बैठ गए हैं और लेखक अपने विचार बोल रहे हैं। या फिर जैसे हमने रश्मि रथी पढ़ा था, उसमें जो भीष्म अपनी बातें कहते हैं तो विज्ञान और परमाणु युद्ध इन सब तक की बातें करने लगते हैं। तो लेकिन भीष्म का काल तो ये सब बातें नहीं करता था। तो बिल्कुल पता चलता है कि जो लेखक है वही आके बैठ गया है पात्र के रूप में और पात्र के मुख से वो अपनी बात कहला रहा है, वो अपना उद्देश्य थोप रहा है। तो अच्छी कहानी वो मानी जाती है जिसमें उद्देश्य ऊपर से थोपा हुआ ना लगे, बल्कि कहानी में वो घुल मिल जाए, आपको पता ही ना चले कि लेखक आपको कोई बात ऐसे बताना चाहता है। आप कहानी पढ़ें, वो सहज रूप से आपके सामने आ जाए कि कहानी में आखिर था क्या। ठीक है, तो कहानी के तत्व होते हैं टोटल 6। एक सेकेंड, तो कितने तत्व होते हैं? टोटल 6 तत्व होते हैं, जिसमें से पहला तत्व है उद्देश्य। और अच्छी कहानी का उद्देश्य कैसा होना चाहिए, उसके अंदर घुला मिला होना चाहिए। जो दूसरा तत्व होता है वो होता है कथानक, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं प्लॉट, ठीक है, और दूसरा कथावस्तु जिसको बोलते हैं थीम, ठीक है। ये दो चीज़ें। अब देखिए, जो कहानी की विषय वस्तु है, जिस विषय को लेके लिखा गया है, वो विषय वस्तु होती है आपकी कथा वस्तु, ठीक है, यानी कि आपकी थीम। तो किसी भी कहानी, कोई भी अच्छी कहानी जो होगी उसकी थीम कैसी होनी चाहिए, विश्वसनीय थीम हो। जैसे परियों के देश की कहानी तो ठीक है, वो बच्चों को सुनाने के लिए मज़ेदार है, लेकिन एक मैच्योर पाठक के लिए क्या परियों की कहानी इंटरेस्टिंग हो सकती है? नहीं। लेकिन हाँ, आज के समाज पे जो वंचित वर्ग हैं या फिर किसी भी तरह की कुरीति पे या कोई भी ऐसी चीज़ जो आज के टाइम पे प्रचलन है, उसको लेके उस थीम पे अगर कहानी लिखी जाए तो वो हम लोगों को इंटरेस्ट दिलाती है, है ना। वो लगता है कि हाँ, ये हमारे लिए, हम लोगों के पढ़ने के लिए लिखी गई है। तो जो थीम हो कहानी की वो कैसी हो, विश्वसनीय हो। फिर दूसरा आता है कथानक, ठीक है, कथानक यानी कि आपका प्लॉट, ठीक है। तो देखिए, जो कथानक है वो कैसा होना चाहिए, कसा हुआ होना चाहिए, यानी कि कहानी से बिखरी हुई ना लगे, ये ना लगे कि एक घटना रैंडम हमने यहाँ से उठाई और एक घटना रैंडम यहाँ से उठाई और लेखक ने उनका ढीला ढाला कोई लिंक कर दिया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। कथानक कसा हुआ होना चाहिए, सारे पात्र, सारी घटनाएं, जो कारण कार्य संबंध है, जो संबंध निर्वाह हो रहा है घटनाओं का आपस में, पात्रों का आपस में, वो सहज रूप से जुड़ा हुआ होना चाहिए, है ना। तो कथानक होना चाहिए एक, जो कि कसाव के साथ हो। तो 6 तत्व होते हैं कहानी के। पहला हो गया आपका उद्देश्य, दूसरा हो गया कथावस्तु और कथानक, तीसरा होता है पात्र या चरित्र, ठीक है। एक्चुअली ये ऐप अपडेट हो गई है और मुझे ये यूज़ करने में भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। पात्र या चरित्र, ठीक है। तो तीसरा मुख्य तत्व होगा, कुछ पात्र होंगे, कुछ कैरेक्टर्स होंगे, उन्हीं के आसपास तो आप कहानी बुनेंगे ना, वही कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो पात्र, एक अच्छी कहानी के पात्र कैसे होने चाहिए, या तो क्या होते हैं, आदर्श होते हैं, ठीक है, या तो सिर्फ अच्छे या तो सिर्फ बुरे, या तो एक राम ही है या एक फिर क्या है, रावण ही है। दूसरे प्रकार के पात्र कैसे हो सकते हैं, स्वाभाविक। हर एक इंसान के अंदर अच्छाई और बुराई मिलती ही है, कोई भी पूरा अच्छा या पूरा बुरा नहीं होता, ठीक है। तो एक अच्छी कहानी के पात्र स्वाभाविक होते हैं, वो परिस्थितियों के वश में रह के कई बार निर्णय लेते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ कहानियों के पात्र कैसे होते हैं, आदर्श होते हैं, कुछ भी हो, अगर वो अच्छे हैं तो अच्छे रहेंगे, बुरे हैं तो बुरे ही रहेंगे। फिर दूसरा क्या होता है, पात्र दो प्रकार से कहानी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। एक जो लेखक को के परतंत्र हो, यानी कि साफ पता चल रहा हो कि पात्रों का स्वाभाविक विकास नहीं हुआ है, लेखक अपनी मर्जी थोप रहा है, है ना। और दूसरे कैसे, स्वतंत्र, नॉर्मल सी बात है। जैसे प्रेमचंद क्या कहते हैं कि मेरी कहानी के पात्र मेरे बच्चों के समान हैं, जिन्हें मैं थोड़ी परवरिश तो देता हूँ लेकिन उसके बाद स्वतंत्र छोड़ देता हूँ, फिर वो जैसा चाहे वैसा मोड़ ले।
तो वैसी कहानी अच्छी मानी जाती है जिसके किरदारों का स्वाभाविक विकास हुआ हो। लेकिन कई बार क्या होता है, लेखक खुद उपस्थित रहता है कहानी में और वो अपने किरदारों को अपनी मर्जी से तरोड़ मरोड़ के पेश करता है। ठीक है, ज़बरदस्ती का हृदय परिवर्तन दिखा दिया, जबकि लग रहा था कि भाई पात्र तो इस लायक दिख नहीं रहा है कि इसका ऐसे माइंड चेंज हो जाएगा, तो परतंत्र किरदार हो सकते हैं। फिर क्या होता है भाई, कैरेक्टर हो गए, कोई उद्देश्य हो गया, एक थीम हो गई, एक प्लॉट हो गया। फिर ये भी तो बताना पड़ेगा ना किस माहौल की, किस वातावरण की कहानी है। तो आपका जो फोर्थ तत्व होता है वो होता है वातावरण। ठीक है, परिवेश का पता चले, स्वतंत्रता के समय की कहानी है तो वैसा पता चले, अगर आधुनिक समय की कहानी है तो वैसा पता चले, अगर ऐतिहासिक समय की कहानी है जैसे स्कंदगुप्त वगैरह नाटक हैं तो वैसा पता चले, है ना, दिव्य उपन्यास है, पता चले कि हाँ उस समय का लिखा हुआ है, तो पढ़ के वो वाली फीलिंग आती है ना कि ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पे लिखा गया है, तो वातावरण। ठीक है, उसके बाद ये सब हो गया, पात्र हो गए, कथा हो गई, उद्देश्य हो गया। अब एक भाषा शैली, ठीक है, भाषा शैली भी तो होनी चाहिए ना कि किस भाषा में पात्र आपस में बात कर रहे हैं, तो भाषा शैली कैसी हो, पात्रों के अनुकूल हो। जैसे हमने देखा था कि जो प्राचीन नाटक होते थे उनमें जो अभिजात्य वर्ग था वो संस्कृत बोलता था, ऐसा दिखाया जाता था, और जो मतलब कि वर्ग क्लास सिस्टम में नीचे वाले लेवल पे लोग आते थे वो प्राकृत बोलते थे, जैसे कालिदास के नाटकों में ऐसा देखने को मिलता है, है ना। तो उस लैंग्वेज को ही देख के कोई बता सकता था कि ये पात्र कौन से कुलीन वर्ग से है या क्या है। तो आज के समय में तो वैसा नहीं है, लेकिन अगर कोई एजुकेटेड पात्र है तो हो सकता है उसकी भाषा में इंग्लिश वाले वर्ड जो हैं, तत्समी भाषा उसकी थोड़ी हो। लेकिन मान लीजिए कोई आपने एक अनपढ़ व्यक्ति आपका पात्र है तो वो बहुत तत्समी भाषा नहीं बोलेगा, उसकी कैसी भाषा होगी, तद्भवी भाषा होगी। तो पात्रों के अनुकूल भाषा होनी चाहिए। फिर दूसरी बात क्या है, भाषा कैसी होनी चाहिए, स्थान व समय के अनुरूप हो। ठीक है, अगर आज के टाइम की भाषा है तो हम ज़्यादातर इंग्लिश वर्ड को यूज़ करते हुए अपनी बात रखते हैं। अगर ऐतिहासिक समय की तो थोड़ी संस्कृत वाली भाषा ज़्यादा रहती है। तो स्थान और समय के अनुरूप और पात्रों के अनुकूल भाषा होनी चाहिए। फिर लास्ट वाला जो <clears throat> एक तत्व होता है वो है संवाद या कथोपकथन। भाषा सेट हो गई, पात्र आ गए, वातावरण हो गया, कथानक हो गया, उद्देश्य हो गया। अब वो जो आपस में बातचीत कर रहे हैं, वो डायलॉग्स जो हैं, है ना, वो कैसे होंगे। तो अगर एक तो होता है कि जो लेखक है वो कहानी में उपस्थित रहता है और बताता है कि ये ये है, ये ये है, इसकी ये विशेषता है और ये इस घराने से बिलोंग करता है। दूसरा क्या होता है कि पात्र आपस में बात करते हैं और उनके आपस में बात करने से पता चल जाता है उनके चरित्र की विशेषताएं।
तो एक अच्छी कहानी में ये माना जाता है कि लेखक को अनुपस्थित होना चाहिए, चरित्रों की सीधी बातचीत होनी चाहिए, संवाद कैसे छोटे छोटे होने चाहिए, बहुत बड़े बड़े मोनोलॉग होंगे तो बोरियत होने लगती है, ठीक है। और क्या हो, अगर एक ने एक बात बोली है फिर दूसरे ने फटाक से उसका जवाब दिया, थोड़ी इस तरह की प्रवाह शैली वाली जो है, प्रवाहमयी जो है संवाद योजना होनी चाहिए। तो अच्छी कहानी में ये होना चाहिए। तो हमने समझा कि एक होती है कथा, एक होती है कहानी। जो कहानी है उसके 6 तत्व होते हैं, इनको आपको याद कर लेना है। उद्देश्य, कथानक या कथावस्तु, पात्र या चरित्र, वातावरण, भाषा शैली, संवाद या कथोपकथन। फिर ये भी हमने देख लिया कि एक अच्छी कहानी में क्या होना चाहिए। अब आ जाते हैं आपका जो टॉपिक स्टार्ट होता है कि हिंदी कहानी का इतिहास। अब पहले ये देख लें कि हिंदी कहानी के इतिहास से प्रश्न किस तरह के पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो जैसे एक प्रश्न आया हुआ है कहानी और कथा में अंतर, फिर हमने देख लिया कहानी और कथा में क्या अंतर है। फिर हिंदी की पहली कहानी, फिर कहानी और उपन्यास में अंतर, फिर हिंदी कहानी की विकास यात्रा पर संक्षिप्त निबंध लिखिए, फिर प्रेमचंद पूर्व हिंदी कहानी, फिर कहानीकार चंद्रधर शर्मा गुलेरी, और एंड में है आपके प्रेमचंद्र की प्रमुख कहानियों पर विचार करते हुए उनकी कहानी कला का मूल्यांकन करें। फिर है प्रेमचंद ने हिंदी कहानी की कर्म भूमि ही नहीं बदली बल्कि उसका कायाकल्प भी कर दिया, इसकी व्याख्या करें, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद है जयशंकर प्रसाद की कहानी कला, फिर हिंदी की प्रगतिवादी कहानियाँ, हिंदी की मनोवैज्ञानिक कहानियाँ, नई कहानियों की प्रमुख विशेषताओं पर विचार करें और बताएं कि इसे नई कहानी क्यों कहते हैं। आपको याद है हमने नई कविता पढ़ा था उसी तरह, और हमने ये भी पढ़ा था उस समय पे कि ये एक ऐसा दौर था जहाँ पे हर विद्या के अंदर कुछ नयापन लिया गया था, इसलिए हर विद्या को क्या गया था, नई समीक्षा, नई कविता, नई कहानी, नया उपन्यास, नई आलोचना। तो वही है कि नई कहानी। फिर नई कहानी के बाद की जो हिंदी कहानी की विकास यात्रा है उस पर टिप्पणी करनी है। फिर कहानीकार अज्ञेय पर टिप्पणी है, कहानीकार मोहन राकेश, कहानीकार कृष्णा सोबती, इनसे UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है। फिर समानांतर कहानी आंदोलन की विशेषताओं पर टिप्पणी कीजिए। ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आए हुए हैं या आने की संभावना है। इन क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए आपको जो है हिंदी कहानी की विकास यात्रा को या इतिहास को पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए हिंदी की पहली कहानी कौन सी मानी जाए, है ना। तो दरअसल ये लगता है कि भाई जो पहले लिखी गई मान लो, लेकिन इतना आसान नहीं है। एक तो क्या है कि कोई भी जब विद्या शुरू होती है तो एक विकास के दौर से गुजरती है, और उस विकास के दौर में क्या होता है, धीरे धीरे उसके अंदर वो तत्व आते हैं जो उसको कहानी या वो जिस भी पर्टिकुलर विद्या की बात कर रहे हैं वो विद्या बनाता है, ठीक है।
तो मान लीजिए हमारे यहाँ पे किस्सा गोई चलती थी, कथा, आख्यान, है ना, ये सब चलता था, जैसे मैंने बताया आदर्शवाद। तो जो नई प्रकार की कहानी है, यथार्थवाद है, इसको लेके विवाद ये है कि वो कौन सी कहानी मानी जाए जहाँ पे आदर्शवाद या किस्सा गोई के तत्व नहीं बल्कि यथार्थवाद के तत्व दिखाई देते हैं। ठीक है, तो हमारे पास कुछ कहानियाँ हैं, जैसे 1833 में इंशा अल्लाह खां जो हैं उन्होंने रानी केतकी की कहानी लिखी। फिर 1871 में जो रेवरेंड जे न्यूटन थे उन्होंने एक जमींदार का चरित्र करके कहानी लिखी। फिर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने क्या लिखी, राजा भोज। ठीक है, फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न लिखा। फिर किशोरीलाल गोस्वामी ने 1900 में क्या लिखी, इंदुमती। और फिर 1901 में जो माधवराव सप्रे थी उन्होंने एक टोकरी भर मिट्टी कहानी लिखी जो छत्तीसगढ़ मित्र नाम के अखबार में छपी थी। तो ये सारी जो कहानी और ये सारे जो लेखक हैं ये दावेदार हैं हिंदी के पहले कहानी लेखक या हिंदी की पहली कहानी बनने के लिए। लेकिन क्यों इनमें से किसी एक को माना जाएगा ये हम तर्कों के साथ देखेंगे। ठीक है, अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि हिंदी कहानी का जो इतिहास है, है ना, उसको कैसे पढ़ना है। तो तीन भागों में बांटते हैं मोटे मोटा। पहला है प्रेमचंद से पहले का काल, जो कि 1901 से 1915 तक माना जाता है। फिर प्रेमचंद प्रसाद युग मानते हैं, क्योंकि इन दोनों कहानीकारों ने इतनी अच्छी ये विद्या एक तरीके से इस पर पकड़ बनाई और इतनी अच्छी कहानियाँ लिखी, पूरे काल का नाम ही इन दोनों के नाम पर रखा गया। उसका होगा 1916 से 1936। फिर एक आता है प्रेमचंद के पश्चात, ठीक है, 1936 के बाद। देखिए गद्य में क्या है ना, हमेशा यही हो जाएगा कि उपन्यास में भी होगा प्रेमचंद से पहले, प्रेमचंद के समय और प्रेमचंद के बाद, है ना। इसी तरह आलोचना निबंध में शुक्ल जी से पहले, शुक्ल जी के बाद, इस तरह। और कहानी में भी प्रेमचंद से पहले, प्रेमचंद के समय, प्रेमचंद के बाद। कोई एक मुख्य उठा लेते हैं और उसको आधार बना के बनाते हैं, तो आसान है वर्गीकरण। तो ये तो हो गया प्रेमचंद से पहले का काल, ठीक है, प्रेमचंद और प्रसाद युग हो गया। प्रेमचंद के पश्चात का जो युग है 1936 से लेके आज तक अद्यतन, है ना, उसमें क्या क्या आता है। तो जैसे हमने पढ़ा था कि जो हमारी आधुनिक कविता थी उसके अंदर सबसे पहले क्या आया था, प्रगतिवादी कविता। इसी तरह प्रगतिवादी कहानी आएगी, ठीक है। दूसरा क्या आएगा इसी समय पे, मनोवैज्ञानिक कहानी, यानी कि उत्तर प्रेमचंद के पश्चात वाला जो युग है उसको अगर डिवाइड करें तो पहला जो वर्गीकरण बनता है उसको कहते हैं उत्तर प्रेमचंद युग, जो कि 1936 से 1955 है। इसके अंदर दो धाराएं देखने को मिलती है, एक प्रगतिवादी मार्क्सिस्ट वाली धारा और दूसरी मनोवैज्ञानिक कहानी, जिसका प्रतिनिधित्व करते थे अज्ञेय, जैनेन्द्र, इलाचंद्र जोशी, है ना।
फिर दूसरा वर्गीकरण होता है नई कहानी का युग, जो कि था 1955 से 60, जबकि नवलेखन का दौर चल रहा था, जो हमने नई कविता में पढ़ा था। फिर उसके बाद आती है परवर्ती कहानी या समकालीन कहानी 1960 से लेके अभी तक की, ठीक है। तो ये आपका मोटा मोटा वर्गीकरण है जो आपने हिंदी कहानी के इतिहास में पढ़ना है, ठीक है। फिर प्रेमचंद से पूर्व की कहानी है, तो देखिए एक टोकरी भर मिट्टी, उसने कहा था, 11 वर्ष का समय, धुलाई वाली, ये कुछ नाम है कहानियों के, इनको आपने याद कर लेना है क्योंकि ये प्रेमचंद से पूर्व की कहानी पे अगर टिप्पणी लिखने को आती है तो आपको लिखने होंगे। इस टाइम पे कैसी कहानियाँ होती थी, आदर्शवाद उन पे हावी रहता था, सुधारवाद की भावना हावी रहती थी कि भाई हृदय परिवर्तन कर देंगे, सबको अच्छा बना देंगे, है ना, इस तरह की चीज़ें। फिर नवजागरण का दौर उस टाइम पे चल रहा था, तो वैसे भी सुधारवादी मानसिकता हावी थी, काफ़ी सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन चल रहे थे, ठीक है। इस समय की जो प्रेमचंद पूर्व की कहानी है, इस समय की एकमात्र उपलब्धि जो है वो है चंद्रधर शर्मा गुलेरिया की कहानी उसने कहा था। क्यों? क्योंकि एक तो पहली बार इस भारत की जो कहानी कथा या जो भी आप कहें, जो भी ये था, इसमें पहली बार फ्लैशबैक जो पद्धति होती है इसका यूज़ किया गया, पूर्व दीप्ति जिसे कहते हैं। फ्लैशबैक मतलब प्रेजेंट में आप हैं लेकिन पुरानी चीज़ों को सोच रहे हैं, तो जो फ्लैशबैक वाला सारा का सारा एक विवरण जैसी कहानी के अंदर आया और ये पहली बार उसने कहा था के अंदर आया था। दूसरा क्या था कि इसकी जो एक तरीके से कथा या फिर आप कहें इसका जो प्लॉट या थीम थी वो रोमांटिसिज्म यानी कि स्वच्छंदतावाद पर आधारित थी, क्योंकि भावना, प्रेम, प्रकृति इन पे बल था, ठीक है। डिटेल में देखेंगे हम नोट्स के साथ। तो ये हो गया। फिर ये तो था आपका प्रेमचंद से पूर्व हिंदी कहानी, इनके नाम याद रख लेने हैं, ये पता कर लेना है कि सुधारवाद वाला ज़्यादा एक उन पे एक तरीके से प्रभाव था। फिर देख लेना है कि जो उपलब्धि है वो है उसने कहा था, क्यों? क्योंकि फ्लैशबैक है और स्वच्छंदतावाद है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है आपका प्रेमचंद और प्रसाद युग, ठीक है, ये हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे। उसके बाद फिर आता है आपका प्रेमचंद का भी दो भागों में डिवाइड करके कि जो 1915 से 1925 के बीच उन्होंने क्या लिखा, 1925 से 1936 के बीच उन्होंने क्या लिखा, ठीक है। तो ये आपका जो है हिंदी कहानी को, ये आपका बेस था, है ना। इसको समझ में आ जाएगा तो अब आप नोट्स पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। नोट्स भी अभी हम देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको कवर करते हुए चलेंगे। और ये कुछ तरीके थे जिनको ध्यान में रखते हुए आपने क्या करना है, इसको पढ़ना है। अब हम अपने नोट्स पे आ जाते हैं जहाँ से हम हिंदी कहानी का इतिहास थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। ओके, तो ये हैं आपके नोट्स। तो देखिए कहानी क्या है, एक कथात्मक गद्य की विद्या है और जिसकी रचना में कथा का ढांचा हो, कुछ घटनाएं हो, चरित्र हो, आकार में लघु हो, सामान्यतः उसे ही कहानी कह दिया जाता है। जो 6 तत्व हमने पढ़े उनको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर दिया हुआ है कहानी का परिचय, तो ये आप पढ़ लेंगे। इसमें वही दिया हुआ है कथा कहानी में क्या अंतर होता है, कहानी और उपन्यास में तुलना, ये हम तब करेंगे जब हम उपन्यास पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए ये वाला आप याद दिला दीजिएगा। अब यहाँ से शुरू करते हैं जो हमारा मेन पढ़ने वाला है कि hindi kahani ki vikas yatra, ठीक है। तो देखिए अंग्रेजी साहित्य और जब भारतीय साहित्य की अंतर्क्रिया होने लगी तो साहित्य में कैसा यथार्थवादी तत्व जो है प्रबल हुआ और अंग्रेजी का जो स्टोरी मूवमेंट था उससे प्रभावित होकर हिंदी में भी आधुनिक कहानियों की शुरुआत हुई, ठीक है। इसलिए सामान्यतः माना जाता है कि जो माधवराव सप्रे हैं उनके द्वारा 1901 में रचित जो एक टोकरी भर मिट्टी, वो हिंदी की पहली कहानी मानी जाती है। अब देखिए hindi kahani ki vikas yatra, तो जैसे मैंने आपको बताया था प्रेमचंद पूर्व, प्रेमचंद प्रसाद युग, उत्तर प्रेमचंद, नई कहानी और नई कहानी के प्रवृत्ति बाद जो अभी तक 1960 तक के आंदोलन है वो सभी। अब हिंदी की पहली कहानी किसे माना जाए, तो देखिए इस दौर में काफ़ी रचनाएं लिखी जा रही थी और हर रचना के अंदर अलग अलग अनुपात में कहानी के तत्व दिखाई देते हैं। तो समस्या ये तय करने में आती है कि कौन सी रचना में भाई ऐसा माना जाए कि कहानी के जो तत्व हैं, जो 6 तत्व हैं, उनकी पर्याप्त उपस्थिति है, ठीक है। अगर सिर्फ डेट वाइज देखा जाए सबसे पहले कौन सी लिखी गई, तब तो सैयद इंसा अल्लाह खां द्वारा 1803 या 1808 में रचित जो रानी केतकी की कहानी थी उसको पहली कहानी मान सकते हैं। लेकिन अगर कहानी के तत्वों की खोज करें तो फिर निराशा हाथ लगती है, क्योंकि ये कहानी पारसी लटके झटकों से भरी हुई मध्यकालीन किस्म की किस्सा गोई थी, ठीक है। उसके बाद दूसरा दावा आता है जो अमेरिकी पादरी रेवरेंड जी न्यूटन थे, उन्होंने 1871 में लिखी एक जमींदार का दृष्टांत, ठीक है। तो पहले तो उपलब्ध नहीं थी, लेकिन अब ये लंदन के ब्रिटिश म्यूजियम लाइब्रेरी में रखी हुई है, ठीक है। इसमें भी कहानी के तत्व कम मिलते हैं क्योंकि यहाँ पे धर्म प्रचार का दृष्टिकोण ज़्यादा हावी है। फिर उसके बाद 19वीं सदी के अंतिम दौर में दो प्रसिद्ध कहानियाँ लिखी गई। एक राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद द्वारा रचित थी राजा भोज का सपना, और एक भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखी हुई थी एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न। लेकिन इसमें भी कहानी के तत्व कम और किस्सा गोई ज़्यादा है, है ना। ऐसा लगता है कि ठीक है एक किस्सा कहा जा रहा है। फिर उसके बाद जो किशोरी लाल गोस्वामी हैं उन्होंने 1900 में लिखी इंदुमती, तो ये सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी और शुक्ल जी ने इसको कहानी का दर्जा दिया है। लेकिन शुक्ल जी कहते हैं कि जो इंदुमती है वो शायद शेक्सपियर की जो प्रसिद्ध कहानी थी the Tempest है ना, उससे प्रभावित कोई बांग्ला रचना थी, उसके अनुकरण में लिखी गई है, यानी कि ओरिजिनल कृति नहीं है ये, किसी भी जो रचना है उससे प्रभावित है, ये एक मौलिक रचना नहीं है। तो क्योंकि ये मौलिक नहीं है तो इसलिए इसको पहली कहानी नहीं मान सकते। फिर 1901 में छत्तीसगढ़ मित्र नामक एक गुमनाम सी पत्रिका में माधवराव सप्रे ने कहानी लिखी एक टोकरी भर मिट्टी, ठीक है। ये जो कहानी है ये एक विधवा नारी और एक ज़मींदार है उसकी स्वार्थ लिप्सा के द्वंद्व की कहानी है, जिसमें अंततः जो ज़मींदार होता है उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है, उसको पश्चाताप होता है, ठीक है। तो ये कहानी के तत्वों की दृष्टि से पहली ऐसी रचना है जिसको कहानी मानने में कोई समस्या नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इसको हिंदी की पहली कहानी मान लेते हैं। फिर जो है बाद में कुछ बताया हुआ है कि कोई और दो कहानियों को भी लोग बोलते हैं, तो आप देख लीजिएगा पढ़ के, ये आसान है, हो जाएगा। फिर अब आती है प्रेमचंद पूर्व युग की बात। तो 1901 से 1915 का समय काल था, ठीक है। इस समय भारत जो कहानी थी उसके अंदर कहानी के तत्वों के साथ साथ भारतीय कथा परंपरा में निहित जो आदर्शवाद था, जो नैतिकतावाद था, वो भी साफ दिखाई देता है। और क्योंकि इस समय देश नवजागरण के दौर से गुजर रहा था तो राष्ट्रवादी या सुधारवादी मानसिकता भी यहाँ पे दिखाई देती है। कुछ प्रमुख कहानियाँ इस काल की वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो लेकिन इस काल की जो कहानियाँ हैं वो अभी क्या है, शैशवावस्था में ही है, प्रौढ़ता उनमें नहीं दिखाई देती है। एकमात्र उपलब्धि उसने कहा था यही है, क्यों? क्योंकि इसमें फ्लैशबैक का प्रयोग हुआ है और शिल्प की प्रयोगशीलता भी इसके अंदर है। फिर जो कहानीकार हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, है ना, इनके बारे में जो है यहाँ पे बताया हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर आता है प्रेमचंद और प्रसाद युग, ठीक है। तो जो प्रेमचंद थे वो देखिए यथार्थ भी दो तरह का होता है, ठीक है। मोटे तौर पर अगर बात की जाए तो कौन सा, एक होता है सामाजिक यथार्थ और एक होता है आपका मनोवैज्ञानिक यथार्थ। जो सामाजिक यथार्थ है, इस समाज की क्या सच्चाई है, इस समाज के अंदर जो भी चल रहा है उसको लेके महिला, मजदूर, किसान, है ना, इस समाज को, परिवार, संस्थाएं, इनको लेके जब लिखा जाता है उसको बोलते हैं सामाजिक यथार्थ। लेकिन जब मन के भावों को, अपनी अंतर्भूतियों को, उनकी सच्चाइयों को लिखा जाता है तो उसको बोलते हैं आपका मनोवैज्ञानिक यथार्थ। तो जो प्रेमचंद और प्रसाद हैं उनमें अंतर इस बात का था, प्रेमचंद ने सामाजिक यथार्थ को विषय बनाया है अपनी कथाओं कहानियों का, और जो ये प्रसाद हैं इन्होंने मनोवैज्ञानिक यथार्थ को अपनी कहानियों का विषय बनाया है। जिस समय ये लोग लिख रहे हैं, ये समय है आपका 1915 से लेके 1936 का समय, तो ये तो भारत में स्वतंत्रता आंदोलन का युग चल रहा है। तो जो प्रेमचंद है वो गांधीवाद से सीधे प्रभावित नज़र आते हैं अपने कम से कम शुरुआती दौर में। तो वो गांधी के अहिंसा, सत्याग्रह, हृदय परिवर्तन जैसे सिद्धांतों से प्रभावित थे और उनकी कहानियों में इसका प्रभाव साफ रूप में दिखाई देता है। हालांकि जो प्रसाद है उन पर सीधे तौर पर प्रभाव नहीं है, क्यों?
क्योंकि वो व्यक्ति की निजता जैसे प्रश्नों पर लेखन करते हैं। ठीक है, अब कहानीकार अगर प्रेमचंद की बात की जाए तो देखिए प्रेमचंद के पूरे कहानी कला का जो एक समय रहा है इसको दो भागों में बांट सकते हैं। पहला जो चरण है उसको आप कह सकते हैं 1907 से लेके 1925 तक, और फिर दूसरा चरण है 1925 से लेके 1936 तक। क्यों दो चरणों में बांटा है? देखिए 1907 से 1925 के बीच जो प्रेमचंद लिखते हैं उसमें आदर्शवाद, हृदय परिवर्तन, अहिंसा, गांधीवादी विचारधारा का प्रभाव ज़्यादा है। और जो प्रेमचंद यथार्थ तो लिख रहे हैं लेकिन आदर्श उन्मुख यथार्थ लिख रहे हैं, यानी कि कहानी पूरी चलती यथार्थ पे है लेकिन एंड तक आते आते वो सब कुछ जोड़ तोड़ के अच्छा करवा के और हैप्पी एंडिंग करा ही देते हैं, जबकि लाइफ में हमेशा हैप्पी एंडिंग नहीं होती। तो 1907 से 1925 तक प्रेमचंद ने जो लिखा उसको कहते हैं आदर्श उन्मुख यथार्थवाद। फिर जब 1925 का समय आया तो उनका मोहभंग हो गया इससे, और उन्होंने एकदम सपाट रूप में, स्पष्ट रूप में जो यथार्थ है उसको एज it is पेश करना शुरू कर दिया, जिसकी चरम उपलब्धि उनके उपन्यास गोदान और उनकी कहानी कफन में दिखाई देती है। इसको हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दो चरणों में प्रेमचंद दिखाई देते हैं। ठीक है, उनके जो पहले चरण की प्रमुख कहानियां हैं तो कौन कौन सी हैं? पंच परमेश्वर, बड़े घर की बेटी, मंत्र, बूढ़ी काकी आदि। ठीक है, फिर उनके दूसरे चरण की कहानियां देखेंगे तो उसमें कौन कौन से? अलगोजा, ईदगाह, सदगति, शतरंज के खिलाड़ी, पूस की रात एक बहुत बेहतरीन कहानी है, है ना, कफन। तो ये सारे इनको आप पढ़ लीजिएगा कि क्या है इनके अंदर। फिर दूसरे कहानीकार हैं आपके जयशंकर प्रसाद। तो प्रसाद क्या है, एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्तित्व हैं। कविता इन्होंने लिखी, kamayani, छायावादी कविता ये लिखते हैं। कहानी के क्षेत्र में ये आगे हैं। उपन्यास इन्होंने लिखे हैं, कंकाल इनका बहुत अच्छा उपन्यास है। नाटक इन्होंने लिखा है स्कंदगुप्त, है ना, तो और आलोचना में भी है ये। तो प्रसाद जो है एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं और इनकी तो आपका सिलेबस में चीज़ें दी भी हुई हैं। ठीक है, तो ये कैसे हैं, ये प्रेमचंद की तरह सामाजिक यथार्थवादी दृष्टि नहीं रखते, बल्कि कैसी स्वच्छंदतावादी दृष्टिकोण रखते हैं, जो हमने chhayawad में पढ़ा था। ठीक है, इन्होंने कुल 69 कहानियाँ लिखी हैं जो छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल इन कहानी संग्रहों के नाम से प्रकाशित हो चुकी हैं। ठीक है, इनका जो दृष्टिकोण है वो प्रेमचंद से अलग है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रवाद, सांस्कृतिक आदर्शवाद इन जैसे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लिखते हैं। देश प्रेम का विषय जो है इनकी कहानियों के केंद्र में है। ठीक है, फिर इसको आप पढ़ लीजिएगा कि क्या क्या प्रसाद के बारे में बताया हुआ है, कौन कौन सी कहानियाँ हैं।
फिर यहाँ पे आप ये कुछ पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान रख सकते हैं कि प्रसाद की सारी कहानियों को जो प्रवृत्ति और रूप विधान है उसके आधार पे वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे ऐतिहासिक कहानियों में कौन कौन सी आती है, सिकंदर की पराजय, चित्तौड़ का उद्धार, अशोक। यथार्थवादी कहानियों में सलीम, इंद्रजाल, गुंडा। फिर मनोवैज्ञानिक कहानियाँ, इसी तरह स्वच्छंदतावादी कहानियाँ, फिर भावनात्मक कहानियाँ, प्रतीकात्मक कहानियाँ, है ना। इस तरह से आपको जो है कैटेगरी और उसके अंदर का एक एक दो दो नाम याद रखना है, ठीक है। फिर प्रसाद की जो कहानी कला है वो कैसी थी, तो ये आप देख लीजिएगा कि नारी चरित्र जो हैं कैसे होते थे। देखिए प्रसाद की यहाँ पे नारी चरित्र ना काफ़ी महान दिखाए गए हैं, त्याग की एकदम देवी है और हर देश के प्रेम के ऊपर सर्वस्व न्यौछावर करने को तैयार है, ठीक है। और उनका मतलब वो नारी चरित्र इतने महान है कि वो पाठकों के मन पे प्रभाव छोड़ते हैं, ठीक है। तो ये एक चीज़ जो है प्रसाद को थोड़ा अलग करती है। फिर वर्णात्मक शैली का इन्होंने प्रयोग किया हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। फिर भाषा कैसी है, तो काव्यात्मक और भावमयी भाषा है। क्यों, जैसे छायावादी ये कवि हैं तो उस बात का प्रभाव पड़ता है। फिर ध्यान रखने वाली बात यह है कि इन्होंने सामाजिक यथार्थ के स्थान पर मानसिक यथार्थ को उभारा है और यही मानसिक यथार्थ आगे चल के मनोवैज्ञानिक कहानियों की समृद्ध परंपरा में विकसित हुआ, जिसमें जैनेन्द्र, इलाचंद्र जोशी और अज्ञेय ने लिखा है। तो ये तो था प्रेमचंद पूर्व युग, प्रेमचंद और प्रसाद युग, और अब आता है आपका उत्तर प्रेमचंद युग। तो उत्तर प्रेमचंद युग में दो धाराएं आती हैं, है ना। एक मैंने बताया था आपको, एक आती है आपकी मार्क्सवादी या प्रगतिवादी धारा, ठीक है, और दूसरी आती है आपकी मनोवैज्ञानिक धारा। तो देखिए जैसे कि हमने कविता के टाइम पे पढ़ा था, देखिए चीज़ें हम पढ़ चुके हैं तो बार बार हम बहुत डिटेल में रिपीट नहीं करेंगे, अब बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें कवर होंगी। क्यों? क्योंकि अब आप सब समझ चुके हैं। मैं जैसे ही बोलती हूँ मनोविश्लेषणवाद आपको समझ में आता है क्योंकि हमने कवर कर चुका है। मैं अगर बोलूँगी कि अस्तित्ववादी दर्शन का प्रभाव है, सार्त्र का प्रभाव है, तो आपको सब समझ में आएगा क्योंकि हम ये सब पढ़ चुके हैं। तो जैसे ही मैंने कहा प्रगतिवादी, तो ये भी आप समझ चुके हैं। देखिए प्रगतिवादी कविता को क्या कहा गया था कि ये मार्क्सवाद का साहित्यिक संस्करण है। तो वही मार्क्सवाद से प्रभावित जो धारा थी उसको प्रगतिवादी समाजवादी कहानी कहते हैं। आपको पता ही है शिल्प का महत्व नहीं था, कथ्य का महत्व था, ठीक है। और किसान मजदूरों के बारे में लिखते हैं। कौन कौन से लेखक हैं, सबसे समर्थ तो यशपाल हैं, फिर अन्य हैं तो नागार्जुन, राहुल सांकृत्यायन, रांगी राघव, ये सब आपने पढ़ रखा है तो पता है, पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा। तो प्रगतिवादी कहानी हो गई, इसके प्रमुख जो कहानीकार हैं यशपाल, नागार्जुन, ठीक है, इन सब के बारे में देख लीजिएगा, कुछ कुछ नाम आपको याद कर लेने चाहिए। फिर दूसरी धारा आती है मनोविज्ञान की या मनोविश्लेषणवादी कहानी। मैंने आपको बताया था कि जो पश्चिम में फ्रॉयड ने एक आंदोलन शुरू किया था ठीक है। उस आंदोलन से प्रभावित होकर जो रचनाएं लिखी गई उनको मनोविश्लेषणवाद से प्रभावित रचनाएं कहा गया। प्रतिनिधित्व कौन करते हैं इसमें? आपके जैनेन्द्र, इलाचंद्र जोशी और अज्ञेय। देखिए फ्रॉयड ने क्या कहा था कि इंसान के जीवन की जो मूल प्रवृत्तियां हैं वो काम चेतना या लिबिडो ही उनमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और उसी से ही सारा जीवन चलता है, ठीक है। और फ्रॉयड कहते थे कि जो हमारा कॉन्शियस माइंड है, जो सामने से दिखता है, उसके आधार पे किसी व्यक्ति को जज करना तो बेकार है, क्योंकि मन के अंदर तो बहुत पर्दे होती हैं और कुछ तो चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे सबकॉन्शियस से भी अंदर जाके अनकॉन्शियस माइंड में है, जिनके बारे में व्यक्ति स्वयं नहीं जानता है, तो आप तो उसको क्या ही जज करोगे, ठीक है। उन्होंने फिर क्या बताया था, जैसे हम कहते हैं कि एक आपका कॉन्शियस माइंड है, फिर एक आपका सबकॉन्शियस और एक आपका कॉन्शियस माइंड है। इसी को इन्होंने क्या किया था, आपका ईगो, ठीक है, इड, फिर ईगो और फिर सुपर ईगो, इसमें डिवाइड करके बताया था कि कोई भी जो व्यक्ति है उसको अगर व्याख्या ही करनी है उसकी, तो उसको इड, ईगो, सुपर ईगो के आधार पे व्याख्या कर सकते हैं। ये सब हम पढ़ चुके हैं, है ना, ये सब आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ, एक बार आप रीडिंग करेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। हमें बस ये जानना है कि जो मनोवैज्ञानिक कहानी थी उनमें जो कथा वस्तु थी वो बाहरी जीवन यानी कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक जीवन की ना हो के कैसी होती थी, व्यक्ति के आंतरिक जीवन से संबंधित होती थी। इन कहानियों में इसीलिए घटनाओं का महत्व कम हो जाता था क्योंकि बाहर की लाइफ के बारे में नहीं लिख रहे हैं, अंदर के मन के अंदर क्या चल रहा है। तो इसीलिए क्या होता था, ज़्यादा प्रमुख अंतर्द्वंद, चिंतन मनन, आत्मविश्लेषण, इसका महत्व बढ़ जाता था। और क्योंकि आप मन के अंदर के भावों को लिख रहे हैं, अपनी अंतर्भूतियों को लिख रहे हैं, तो भाषा कभी भी सहज या सपाट नहीं होगी, बल्कि भाषा कैसी बन जाएगी, बेहद प्रतीकात्मक, सिंबल्स के रूप में, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप बता सकते हैं जो मनोविश्लेषणवादी कहानी थी उनकी क्या विशेषताएं थी। प्रमुख विश्लेषणवादी कहानीकार तीनों मैंने बताए, तीनों के बारे में देख लीजिएगा, कुछ कुछ इनकी रचनाओं का नाम याद कर लीजिएगा। जैसे कहानीकार अज्ञेय, ठीक है, तो जो परंपरा जैनेन्द्र ने शुरू की थी मनोविश्लेषणवादी कहानी की, उसको पूर्णता अज्ञेय ने दी है। इनका पहला कहानी संग्रह त्रिपथा 1931 में जो है एक तरीके से प्रकाशित हुआ था, ठीक है। और इनकी कहानियों में सूक्ष्म विश्लेषणात्मकता और वैचारिक परिपक्वता देखने को मिलती है। और इन पे दो विचारधाराओं का प्रभाव है, जो जब हमने अज्ञेय को कविता में पढ़ा था तब भी जाना था, एक तो फ्रॉयड के मनोविश्लेषणवाद का और एक सार्त्र के अस्तित्ववाद का, ठीक है। और इनसे प्रभावित होने की वजह से अज्ञेय कैसा लिखते हैं कि व्यक्ति के व्यक्तित्व और उसके मानसिक पक्षों को केंद्रीय महत्व देके, ठीक है। और इनकी कहानियों में जो मूल सर निकल के आता है वो ये आता है अपने अंतर्मन की खोज, ठीक है।
तो जैसे इनकी एक कहानी है रोज या गैंग्रीन, पढ़िएगा, काफ़ी अच्छी कहानी है, है ना, ये बहुत प्रसिद्ध कहानी है। उसके बाद फिर इन्होंने जो है इनकी जो कहानी है कि ऐसा तो रोज होता है, इस कहानी को नई कहानी की पूर्व पीठिका भी कहते हैं। जो इसके बाद नई कहानी आंदोलन आया ना, तो उसकी शुरुआत मानी जाती है अज्ञेय की ऐसा तो रोज होता है कहानी से। फिर कुछ कहानियाँ दी हुई हैं और उनके कुछ नाम याद करने हैं। फिर देखिए क्या है, शिल्प के आधार पर अज्ञेय की जो कहानियाँ हैं उसमें कुछ विशेषताएं बताई जा सकती हैं। जैसे कथानक लगभग ख़त्म हो गया है और उसकी जगह किसने ले लिया, मानसिक सत्य ने। क्योंकि आप बाहर के बारे में, बाहरी जीवन के बारे में, घटनाओं के बारे में, पात्रों चरित्रों के बारे में नहीं लिख रहे हैं, आप मन के भाव, मन के अंदर उठने वाला जो द्वंद्व है, जो तूफान चलता रहता है, उसके बारे में लिख रहे हैं। इसलिए कथानक जो है एकदम समाप्त हो गया है। कहानी का जो पारंपरिक ढांचा था कि कहानी शुरू हुई, फिर उत्थान हुआ, फिर गिरी, फिर एंड हुआ, ये एक शुरू अंत, ये ख़त्म हो गया। और ये जो श्रृंखला थी ये आगे की कहानियों में टूट जाती है, क्योंकि मन के भावों का ना कोई शुरुआत है ना कोई अंत है। फिर कहानी का अंत किसी आदर्श या उद्देश्य के बिंदु पे नहीं होता। फिर भाषा कैसी है, अत्यंत सजग और सधा हुआ प्रयोग। तो शिल्प में जब हमने कविता में भी पढ़ा था कि अज्ञेय क्या कहते हैं कि कोई व्यक्ति उतना ही सोच पाता है जितनी कि उसकी भाषा की सीमा है। और ये लोग भाषा को लेके बहुत ज़्यादा सजग हैं, क्योंकि ये कहते हैं जो कथ्य आप कहना चाहते हैं उसको सबसे बेहतर तरीके से आप तभी कह पाएंगे जब भाषा पे आपकी पकड़ हो। ठीक है, तो ये वाली चीज़, बिंबात्मकता, प्रतीकात्मकता, ये सब जो है गुण इनकी भाषा में दिखाई देते हैं। फिर शैली की बात अगर की जाए तो फ्लैशबैक का प्रयोग, चेतना प्रवाह, प्रत्यावलोकन, पत्र आदि शैलियों का प्रयोग इनकी कहानियों में देखने को मिलता है। ये सब चीज़ें आप इसी से समझ जाएंगे कि मन के अंदर के बारे में लिख रहे हैं तो कौन सी शैली जो है ज़्यादा बेटर तरीके से लिख सकते हैं। तो हमने जो है आज कहानी शुरू किया था और इसमें हमने प्रेमचंद से पहले और प्रेमचंद के बाद और उसके बाद प्रेमचंद वाला, ये तीन युग देख लिए हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि मैं आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करने में सफल रही होंगी। और क्योंकि एक बार अगर आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया है <clears throat> I am sorry, तो फिर आप नोट्स पढ़ेंगे ना, बड़े आसानी से चीज़ें समझ में आ जाएंगी, फिर बस याद करने का काम बचता है। ठीक है, तो मैं हाजिर होती हूँ जल्दी नेक्स्ट लेक्चर लेके। तब तक के लिए आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। अब आप सभी अपना बहुत ध्यान रखिए और आप सभी को आपका समय देने के लिए बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल से जुड़े रहिए और हमें सपोर्ट करिए। आप लोगों को सब्सक्राइबर बढ़वाने हैं चैनल के, वीडियोस को लाइक भी करना है। ठीक है, चलिए, thank you, thank you very much.